तो लीजिए सुनिए पथेर पांचाली का अठारहवां अध्याय। पथेर पांचाली के आगे के अध्याय आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे, लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं पथेर पांचाली, लेखक बिभूतिभूषण बंद्योपाध्याय। हरिहर को घर की चिट्ठी नहीं मिली थी। अब की बार घर से निकलकर हरिहर पहले पहल गवाड़ी कृष्णानगर गया था। वहाँ किसी से परिचय नहीं था। अच्छा खासा शहर और बाजार था। इस आशा से गया था कि वहाँ कुछ न कुछ हो जाएगा। वहाँ रहते समय उसे पता लगा कि शहर में वकील या जमींदारों के घर पर चंडी का पाठ करने के लिए मासिक या दैनिक हिसाब पर काम अक्सर मिल जाता है। इसी आशा में पंद्रह दिन कट गए और राह खर्च के नाम पर घर से जो थोड़े पैसे लाया था वे चुक गए और इधर एक टके का काम भी नहीं बना। वह बड़ी मुसीबत में फंस गया। अपरिचित स्थान, कोई एक पैसे की भी मदद नहीं करने वाला। बाजार में जिस होटल में ठहरा था वहां से पैसा खत्म होते ही निकलना पड़ा। किसी से सुना था कि स्थानीय हरिसभा में परदेश से आए हुए गरीब ब्राह्मणों को मुफ्त में खाना और रहना मिलता है। वहां कह सुनकर उसे हरिसभा की एक कोठरी में रहने को जगह तो मिल गई, पर वहां बड़ी असुविधा थी। बहुत से बेकार गजेड़ी रात भर हो हल्ला मचाते थे। यहाँ तक कि रात में वहाँ उसने ऐसी स्त्रियों को आते जाते देखा जिन्हें देखकर यह नहीं मालूम होता था कि ये हरि मंदिर में दर्शन करने आई हैं। बड़ी मुसीबत में दिन काटकर वह शहर के बड़े वकीलों और धनियों के घरों का फेरा लगाने लगा। दिन भर घूम घूम कर वह जब रात को लौटता तो अक्सर देखता था कि कोई अज्ञात व्यक्ति मजे में उसके बिस्तरे पर खर्राटे भर रहा है। हरिहर ने कई दिन बरामदे में गुजारे। अक्सर ऐसा होने के कारण गंजेड़ियों के साथ उसकी कहा सुनी भी हो गई। अगले दिन सुबह उन लोगों ने ना जाने हरिसभा के मंत्री महोदय से क्या कहा कि मंत्री महोदय ने हरिहर को घर पर बुलवाकर कहा कि हरिसभा में किसी के लिए तीन दिन से ज़्यादा रहने का हुक्म नहीं है, अब तुम किसी और जगह रहने का प्रबंध कर लो। नतीजा यह हुआ कि संध्या के बाद हरिहर को हरिसभा भवन छोड़कर चल देना पड़ा। वह नदी किनारे एक निर्जन स्थान में एक सुनसान जगह पर अपनी पोटली उतारकर नदी के पानी में हाथ धोने गया। उस दिन हरिहर ने दिन भर कुछ नहीं खाया था। लकड़ी की एक टाल पर बैठकर उसने काली जी पर भजन गाए। इस पर टाल के मालिक ने उसे एक रुपया दक्षिणा दी थी। उसी रुपये को तोड़ाकर कुछ पैसे का दही और लाई ले आया था, पर खाना गले से उतर नहीं रहा था। दस दिन के लायक पूंजी छोड़कर वह घर से निकला था और आज दो महीने होने आए, अभी तक एक पैसा भी नहीं भेज सका था। पता नहीं उन पर क्या बीत रही होगी। घर से चलते समय अपू ने बार बार कहा था कि पिताजी लौटते समय पद्य पुराण जरूर लेते आना। लड़का पुस्तक प्रेमी है। वह बीच बीच में पिता के बक्से और बस्ता खोलकर किताब निकालकर पढ़ता है। वह, यह हरिहर को मालूम है। बात यह है कि बक्स के भीतर पुस्तकें अनाड़ी ढंग से लगाई जाती हैं। लड़के को यह तो मालूम नहीं था कि पिताजी कौन सी पुस्तक कहाँ रखते हैं, इसलिए किताबें उल्टी सीधी मिलती हैं। घर लौटने पर हरिहर को पता लग जाता है कि लड़के ने यह कांड किया है। घर आने पर पहले हरिहर जोगी टोला से एक सस्ता पद्य पुराण कुछ दिनों के लिए ले आया। अपू ने पुस्तक पर अधिकार जमा लिया और उसे प्रतिदिन पढ़ने लगा। उसमें शिव ठाकुर की मछली पकड़ने वाले की जो कहानी है उसे पढ़ने में अपू को बहुत रस आता है। हरिहर कहता था, बेटा पुस्तक दे दो, जिसकी पुस्तक है उसे वापस करनी है। जब हरिहर ने यह वादा किया कि वह पद्य पुराण खरीद देगा तभी वह किताब वापस मिली थी। अब की बार सफ़र पर निकलने से पहले उसे पक्का वादा करना पड़ा था, यह पुस्तक जरूर ही वह खरीद कर लाएगा। दुर्गा को इतनी बड़ी बड़ी बातों से कोई मतलब नहीं था, इसलिए उसने यह फरमाइश की थी कि उसके लिए एक आलते का पत्ता लाया जाए और एक सा, आ, साड़ी। पर ये बातें बहुत ही बड़ी बातें हैं। समस्या तो यह थी कि इस समय घर का खर्च कैसे चल रहा होगा। संध्या के बाद वह पूर्व परिचित लकड़ी की टाल पर बैठ गया। अच्छी नींद नहीं आई। बिस्तरे पर पड़े पड़े यह सोचता रहा कि घर को कुछ कैसे भेजे। वह सवेरे उठकर बिना किसी मतलब के घूमते हुए उद्देश्यहीन ढंग से रास्ते में एक जगह खड़ा हो गया। सड़क के उस पार लोहे के फाटक वाला लाल ईंटों का एक मकान था। देर तक उस मकान की ओर घूरते रहने पर उसे ऐसा लगा यदि वह उस मकान में जाकर अपनी गाथा सुनाए तो कुछ ना कुछ उपाय तो निकल आएगा। वह यंत्र चालित गुड्डे की तरह फाटक के अंदर दाखिल हो गया। बैठक खूब सजी हुई थी। संगमरमर की सीढ़ियों पर एक के बाद एक फूलों के गमले लगे थे। पत्थर की मूर्तियां, पाम, दरवाजे पर पैर पोश बिछा हुआ था। एक अधेड़ उम्र के सज्जन बैठक में अखबार पढ़ रहे थे। एक अपरिचित आदमी को देखकर वे अखबार में बगल में रखकर बोले, तुम कौन हो, क्या जरूरत है? हरिहर ने नम्रतापूर्वक कहा, जी मैं ब्राह्मण हूँ, संस्कृत जानता हूँ, चंडी का पाठ आदि कर लेता हूँ। इसके अलावा भागवत या गीता का पाठ भी कर सकता हूँ। अधेड़ सज्जन ने बात अच्छी तरह बिना सुने ही कह दिया कि उनका समय कीमती है, फिजूल बातें सुनने के लिए उनके पास समय नहीं। अत्यंत संक्षिप्त रूप से बोले, यहाँ सब यह तमाशा नहीं चलेगा, दूसरा घर देखिए। हरिहर ने अंतिम साहस बटोर कर कहा, जी मैं नए नए शहर में आया हूँ, खाली हाथ हूँ, बड़ी विपत्ति में फंस गया हूँ, कई दिनों से बस। अधेड़ सज्जन ने मानो जल्दी छुटकारा पाने के लिए तकिया उठाकर उसके नीचे से कुछ हरिहर की तरफ बढ़ाते हुए कहा, यह लीजिए, जाइए और कुछ नहीं मिलेगा। यह सिक्का चाहे जो भी रहा हो, उसे यदि वे सज्जनता और ढंग से देते तो हरिहर को लेने में कोई आपत्ति नहीं होती। ऐसा उसने बहुत बार किया भी है। और इस समय विनय के साथ कहा, जी आप उसे रखिए, मैं ऐसे किसी से कुछ नहीं लेता, मैं शास्त्र पाठ करता हूँ, इसके अलावा किसी से कुछ नहीं, अच्छा रहने दीजिए। पर कोई शुभ संयोग शायद हुआ था। रक्षित महाशय के टाल पर एक दिन एक पता मिल गया।
कृष्णनगर के पास किसी गांव में एक धनी महाजन अपने गृह देवता की पूजा और पाठ के लिए किसी ऐसे ब्राह्मण की तलाश कर रहे थे जो उन्हीं के पास बस जाए। रक्षित महाशय की चेष्टा करने पर हरिहर वहां पहुंचा और घर के मालिक ने उसे पसंद भी किया, रहने के लिए कमरा भी दिया और आवभगत में किसी प्रकार की कमी भी नहीं रही। कई दिनों तक काम करने के बाद ही दशहरा आ गया। घर जाते समय मालिक ने दस रुपये दक्षिणा और आने जाने का किराया भी दिया। रास्ते में रक्षित महाशय से महाशय से विदाई लेते समय पाँच रुपये दक्षिणा में भी मिले। चारों तरफ आकाश और हवा में गर्म धूप की गंध थी। नील मेघयुक्त आकाश की ओर देखने पर मन में सहज ही उल्लास की भावना जगती थी। वर्षा के अंत की सरस और हरी लताओं और पत्तों में तथा पथिक की चाल ढाल में आनंद भी फूट जाता है। चलते चलते हर समय हरिहर को घर की याद आती थी। शांतिपुर के कुछ व्यापारी पूजा से के पहले कपड़े की गांठ खरीदने कलकत्ता गए थे। वे चुन्नी गांठ की खेवा वाली नाव पर चढ़कर शोरगुल कर रहे थे। जिधर देखो उधर ही उत्सव का उल्लास था। उसने रानाघाट के बाजार में पत्नी बेटा बेटी के लिए कपड़े खरीदे। दुर्गा की लाल किनारे की साड़ी पसंद है, इसलिए उसके लिए एक लाल साड़ी और आलता की कुछ पत्तियां ली गई। बड़ी दौड़ धूप करने पर भी अपू का पद्यपुरा नहीं मिला, इसलिए छह आने देकर सचित्र चंडी महामात्य या कालकेतु का उपाख्यान लिया गया। गृहस्थी की छोटी मोटी दो एक चीजें सर्वजया ने एक लकड़ी के चकले बेलन के लिए कहा था, खरीदे गई। अपने स्टेशन पर उतरकर पैदल चलते चलते वह संध्या समय गांव में पहुंचा। रास्ते में कोई नहीं मिला, दूर से कोई दिखाई भी नहीं पड़ा, तो उसकी ओर ध्यान दिए बिना वह घर की ओर चला। घर में घुसते समय उसने मन ही मन कहा, जरा देखो, बांस की झाड़ी की दीवार एकदम झुक गई है। भुवन चाचा बांस काटने के नहीं, अब बड़, बड़ी मुसीबत है। उसके बाद वह हमेशा की तरह आग्रह के साथ पुकारने लगा, बेटी दुर्गा, ओ अपू। उसकी आवाज़ सुनकर सर्वजया मकान से बाहर आ गई। हरिहर ने हंसकर पूछा, अरे सब ठीक ठाक है? यह सब कहाँ गए हैं? घर पर कोई नहीं है क्या? सर्वजया ने शांत होकर पति के हाथ से भारी पोटली लेते हुए कहा, आओ भीतर आओ। पत्नी का अभूतपूर्व शांत रूप देखकर भी हरिहर के मन में कोई खटका पैदा नहीं हुआ। उसकी कल्पना का स्रोत उस समय बहुत ही तेजी से दूसरी तरफ दौड़ रहा था। अभी लड़की और लड़का दौड़े हुए आएंगे और दुर्गा हंसकर बोलेगी, पिताजी इसमें क्या है? बस वह फौरन ही पोटली खोलकर उसमें से उसके लिए लाई हुई साड़ी और आलते की पत्तियां दे देगा और साथ ही सचित्र चंडी महात्म्य या कालकेतु का उपाख्यान तथा टीन की रेलगाड़ी निकालकर उन्हें आश्चर्य में डाल देगा। उसने घर में घुसते हुए कटहल की लकड़ी का एक चकला बेलन भी ले आया है। इसके बाद निराशा मिश्रित आग्रह के साथ उसने चारों ओर ताक कर कहा, क्या अपू और दुर्गा दोनों बाहर गए हैं? अब सर्वजया से किसी तरह रुका नहीं गया। वह एकाएक फूट पड़ी और चिल्लाकर रोती हुई बोली, अजी अजी अब दुर्गा कहाँ है? बेटी तो हम लोगों को छल कर चली गई, इतने दिन कहाँ रहे?
दुर्गा के मरने के बाद सर्वजया बराबर पति पर दबाव डाल रही थी कि वह यह गांव छोड़ दिया जाए। असल में अपू सोया नहीं था, वह जागा हुआ था। उसकी आंखें मुंदी हुई थी, पर रात के समय माँ और बाप में जो बातचीत हो रही थी वह उसने सुन ली थी। वे यहाँ का बूदोबास उठाकर काशी जी जा रहे हैं। पिताजी से माँ यह बता रहे थे कि इस देश के मुकाबले में काशी में कई सुविधाएं हैं। हरिहर कम उम्र में वहाँ बहुत दिनों तक रहा है। वहाँ वह बहुत से लोगों को जानता है, सब उसे जानते हैं और मानते हैं। वहाँ चीज़ें भी सस्ती हैं। माँ ने इस पर बहुत आग्रह किया कि उन स्वर्णिम देशों में कभी किसी को अभाव नहीं होता, जबकि यहाँ तो बारह महीने तकलीफ ही तकलीफ है। बस साहस करके वहाँ चले जाएं तो सारे दुख मिट जाएंगे। माँ का रुख तो यह था कि अगर कल जाना हो तो आज ही चला जाए, यहाँ और एक दिन भी रहने की इच्छा नहीं। अंत में यह तय हुआ कि बैसाख महीने में उधर चल दिया जाए। सड़क के अगले दिन माल टाल की बंधाई शुरू हो गई। कल दोपहर को खाने के बाद रवाना होना है। संध्या समय रसोई घर के सहन से उसकी माँ उसके लिए गरम पराठे बना रही थी। नीलमणि ताऊ के प्रत्यक्त घर घूरे में नारियल के पेड़ के पत्ते चांदनी में चमचमा रहे थे। देखकर अपू का मन बहुत दुखी हो गया। इतने दिनों में नए देश में जाने के लिए उसके मन में जो उत्साह था, जाने का दिन जितना ही पास आता जाता वह उतना ही घटता जाता और आसन बिछोह की गहरी व्यथा से उसका मन दुखी होता जा रहा था। यह रहा उनका घर घुरा, यह रही बांस की झाड़ियाँ, पलीता खोर आम का बाग, नदी का किनारा, दीदी के साथ वन भोजन करने का वह स्थान, उसे सब इन सब से कितना प्यार है। वह जहाँ जा रहा है, क्या वहाँ नारियल के पेड़ ऐसे होंगे? उसने जब से होश संभाला है तब से नारियल के इस पेड़ को यहीं देख रहा है। चांदनी रातों में उसके पत्ते कितने प्यारे लगते हैं। इन्हीं दिनों चांदनी में इसी सहन में बैठकर चांदनी की छटा वाली नारियल की डालों की ओर देखते हुए वह कितनी ही बार दीदी के साथ दस पच्चीस खेलता रहा है। कितनी ही बार मन में यह विचार आया कि यह निश्चिंतपुर कितना सुंदर देश है। वह जहाँ आ रहा है, क्या वहाँ भी रसोई घर में सहन के किनारे जंगल में मिलता हुआ इस तरह का नारियल का पेड़ है? क्या वह मछली पकड़ सकेगा, आम बीन सकेगा, डोंगी खे सकेगा, रेल रेल खेल सकेगा? क्या वहाँ पर कदम तले साहब घाट की तरह घाट होंगे? क्या वह रानी दीदी होगी? सोना डांगा मैदान होगा? वे यहाँ अच्छे खासे तो थे, फिर इस देश को छोड़कर क्यों जा रहे हैं? दोपहर के समय एक कांड हो गया। उसकी माँ सावित्री व्रत का न्योता जीमने गई थी। हरिहर खाना खाकर बगल के कमरे में सो रहा था और अपू कमरे के अंदर ताके के ऊपर की चीज़ों को देख रहा था कि इनमें कितनी सी ले जाई जा सकती हैं। ऊंचे ताके पर वह एक मिट्टी का कलसा हटाने लगा तो उसके अंदर से कोई चीज़ निकलकर फर्श पर गिर गई। वह नीचे उतरा तो उसने उस चीज़ को उठाकर देखा तो दंग रह गया। धूल और मकड़ी का जाला लगा होने पर भी वह क्या वस्तु है, उसका इतिहास क्या है, यह जानने में उसकी तनिक देर नहीं लगी। यह वही छोटी सी सोने की डिबिया थी जिसकी चोरी पर साल सजली मालकिन के घर से हुई थी।
दोपहर को कोई घर पर नहीं था। वह डिबिया हाथ में लेकर बड़ी देर तक अन्य मनसक होकर खड़ा रहा। बैसाख की दोपहरी की गर्म धूप भरी एकांत में बाँस की झाड़ी की साय साय बहुत दूर की वार्ता की तरह कान में आती है। उसने अपने ही मन में कहा कि दीदी ने इसे चुराकर कलसे के अंदर छिपा रखा था। थोड़ी देर तक वह सोचता रहा। बाद में धीरे धीरे पीछे के दरवाजे पर जाकर खड़ा हो गया। ऐसा लगा बहुत दूर तक बाँस की झाड़ी जैसे दोपहर की धूप में पिनक रही हो, झूम रही हो। वह शंखचील किसी पेड़ की फुनगी पर बोल रही हो। थोड़ी देर वह खड़ा रहकर उसने हाथ की डिबिया को एक झटके से बाँस की घनी झाड़ियों में फेंक दिया। उसकी दीदी जब भुलुआ कुत्ते को पुकारती थी तो वह जिन झाड़ियों में से हाँफते हुए तीर की तरह आता था, ठीक उसी के आसपास सूखे बाँस और पत्ती के ढेर में झाड़े झाड़ियों में वह डिबिया कहाँ लुप्त हो गई। वह मन ही मन बोला, बोल रही डिबिया कि यहाँ पर है, कभी किसी को पता नहीं मालूम होगा भला वह कौन जाने वाला है। अपूर्व ने सोने की डिबिया की बात किसी को नहीं बताई, आगे भी नहीं बताई, यहाँ तक कि माँ को भी नहीं बताई। कुछ दिन ढलने पर हीरू गाड़ीवान की बैलगाड़ी रवाना हुई। सवेरे की तरफ आसमान में कुछ कुछ बादल थे, पर दस बजे से बादल छंट गए। बैसाख की दोपहरी को धूप पटवारी जैसे आग बरसाने लगी। पटू गाड़ी के पीछे पीछे बड़ी दूर तक आया था। लगभग रात दस बजे गाड़ी स्टेशन पर पहुंची। आज बड़ी देर से वह बैलगाड़ी के स्टेशन पर पहुंचने की प्रतीक्षा कर रहा था, इसलिए बैलगाड़ी पहुंचते ही एक छलांग से स्टेशन के प्लेटफार्म पर पहुंचा। रात के साढ़े आठ बजे की गाड़ी बहुत पहले ही निकल चुकी थी। पिताजी से पूछने पर मालूम हुआ कि रात भर और कोई गाड़ी नहीं आती देख पाता। प्लेटफार्म पर तंबाकू की बहुत सी गांठें लगी हुई थी। रेल के दो आदमी लोहे के बक्स की तरह लंबी लंबी डंडे वाली एक कल पर तंबाकू की गांठों को चढ़ाकर जाने क्या क्या कर रहे थे। चांदनी से रेल की पटरियां चांदी की तरह चमचमा रही थी। उधर रेल लाइन के किनारे एक ऊंची खूंटी पर दो लाल बत्तियां इधर भी और ऐसी दो लाल बत्तियां उधर भी थी। स्टेशन के कमरे में मेज पर चार टांगों वाली मिट्टी के तेल की लालटेन जल रही थी। बहुत सी जिल्द बंधी हुई कापियां और कागजात रखे थे। अपू ने दरवाजे के अंदर से जरा झांक कर देखा कि स्टेशन के बाबू खड़ाओं की छोटी खूंटी की तरह किस चीज को दबाकर खटखट करने में मग्न है। स्टेशन स्टेशन बहुत देर नहीं, कल सवेरे ही वह न केवल रेलगाड़ी को देखेगा बल्कि उस पर चढ़ेगा। प्लेटफॉर्म से जाने को उसका जी भी नहीं करता था, पर पिताजी बुलाने आए। उन्होंने बताया कि खड़ाओं की खूंटी की तरह जो चीज़ है वह टेलीग्राफ की कल है। अपू ने लौट कर देखा कि स्टेशन के पास पोखर के किनारे खाना पकाने का ढंग हो रहा है। एक और गाड़ी पहले ही वहां से खड़ी थी। सवारियों में अठारह उन्नीस साल की एक बहू और एक युवक था।
अपू को मालूम हुआ कि यह बहू हबीबपुर के विश्वास घराने की है। भाई के साथ मायके जा रही थी। इसी बीच में उसकी माँ के साथ बहू की अच्छी जान पहचान हो चुकी थी। उसकी माँ खिचड़ी के चावल दाल धो रही थी और बहू आलू छील रही थी। खाना एक साथ पकेगा। सवेरे सात बजे रेल आई। अपू मुंह बार कर बड़ी देर से रेल देखने के लिए प्लेटफार्म के किनारे खड़ा था। उसका गला आगे बढ़ा हुआ इतने में हरिहर ने कहा, बेटा उतना आगे मत बढ़ो, इधर आओ। एक चौकीदार भी लोगों को सावधान करके पीछे हटा जा रहा था। ट्रेन कितनी बड़ी है, कितनी आवाज़ करती है, जो सामने है उसी को इंजन कहते हैं। ओह, कितना अजीब है। हबीबपुर वाली बहू घूंघट खोलकर कौतूहल के साथ स्टेशन पर आने वाली गाड़ी की ओर देख रही थी। जल्दी जल्दी में गाड़ी में सारा माल लादा गया। सामने सामने लकड़ी के बेंच थे। गाड़ी का फर्श सीमेंट का बना हुआ लगा, मानो एक कमरा हो। अगले जंगले और दरवाजे सब उसी प्रकार के थे। अपू को यह विश्वास ही नहीं हो रहा था कि यह भारी गाड़ी जो आकर खड़ी हुई थी फिर चलेगी भी। क्या मालूम, शायद ना चले। शायद वे अभी यह कहे कि तुम लोग उतर जाओ, हमारी गाड़ी आज नहीं चलेगी। तार के घेरे के उस पार एक आदमी घास का एक बोझा सिर पर रखकर ट्रेन छूटने की बाट देख रहा था। अपू को लगा यह आदमी कृपा पात्र है। आज के दिन जिसे रेल पर चढ़ने नहीं मिला वह जिएगा कैसे? हीरू गाड़ीवान फाटक के बाहर खड़ा होकर रेल की तरफ देख रहा था। आखिर गाड़ी चली। अजीब अनोखा झकोला देकर। देखते देखते माझेरपाड़ा स्टेशन, लोग बाग, तंबाकू की गांठें, मुंह बनाकर घूरता हुआ हीरू गाड़ीवान, सबको पीछे छोड़कर रेलगाड़ी सरपत मैदान में आ गई। पेड़ पालो फटाफट दोनों तरफ की खिड़कियों को तरह तरह का देखकर जैसे भाग रहे थे। कितना तेज था, इसी का नाम रेलगाड़ी है। वो ऐसा मालूम होता है सारे मैदान को चक्कर दे रही है। झाड़ियाँ, पेड़, फूस से छाए हुए किसानों के छोटे छोटे घर, सबको पीछे छोड़ती जा रही है। गाड़ी के नीचे से चक्की पीसने की सी इकरस आवाज आ रही है। सामने जो इंजन लगा है वह कितना शोर कर रहा है। माझेरपाड़ा स्टेशन का डिस्टेंस सिग्नल भी धीरे धीरे लुप्त हो गया। बहुत दिन हो गए उस दिन को। वह जिस दिन अपनी दीदी के साथ बछड़ा खोजते खोजते मैदान को पार करते हुए रेल की पटरी देखने के लिए बेतहाशा भाग रहा था, वह दिन और आज का दिन। वह वहां पर आसमान के नीचे दुर्गापुर की सड़क पर लगी हुई पेड़ की कतारें दूर दूर होती जा रही थी। उसी के उस तरफ जहां उनके गांव का रास्ता तिरछा होकर सोनाडांगा मैदान से चढ़ आया था, वहां रास्ते में उस मोड़ पर गांव के किनारे पुराने जामुन के नीचे खड़ी होकर दीदी जैसे बुझी हुई आंखों से उन लोगों की रेलगाड़ी की तरफ घूर रही थी। उसे कोई नहीं ले आया, सब उसे छोड़ा है। दीदी मर जाने पर भी दोनों के खेलने के रास्ते, पनघट, बांस की झाड़ियाँ, आम के बाग, किसी भी, फिर भी वह दीदी को अपने पास पाता था। दीदी का दृश्य स्नेह स्पर्श निश्चिंतपुर के टूटे हुए घर के हर कोने में था, पर आज सचमुच ही दीदी के साथ चिर विच्छेद हो गया। उसे ऐसा लगा जैसे कोई भी दीदी से प्यार नहीं करता, माँ भी उसे नहीं करती प्यार, कोई नहीं करता, कोई उसे छोड़ आने से दुखी नहीं है। अचानक अपू का मन एक विचित्र अनुभूति से भर गया। इसे दुख नहीं कह सकते, शोक नहीं कह सकते, बिछो नहीं कह सकते, वह क्या है नहीं जानता। एक मुहूर्त के अंदर की मन में आई कि अतुरी डायन, नदी का घाट, उनका घर, चालता पेड़ के नीचे का रास्ता, रानी दीदी, कितनी ही शाम, कितनी ही दोपहर, हंसी खेल, दीदी का चेहरा, दीदी की कितनी यादें। दीदी अब भी एकटक घूर रही थी। अगले ही क्षण उसके मन में के अंदर की वाक्यहीन भाषा ने आंसुओं में अपने को वक्तव्य व्यक्त कर मानो बार बार यही कहना चाहा, दीदी मैं गया नहीं, तुझे भुलाया नहीं, मैं तुझे जानबूझकर छोड़े नहीं जा रहा हूँ, मुझे लिए लिए जाया जा रहा है।